दुनिया के सबसे बड़ी राजनेतिक पार्ty BJP फिर से अपना सदस्यता अभ्यान शुरू कर रही है दो सितम्बर से सदस्यता अभ्यान का पहला चरण शुरू होगा जोकी 25 सितम्बर तक चलेगा जबकि दूसरा चरण एक अक्टूबर से शुरू होकर 15 अक्टूबर तक चलेगा प्येम मोदी पार्टी के पहले सदस्य होंगे लोग नमो आप और QR कोड के जरिये पार्टी के मेंबर बन सकते हैं 16 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक सक्रिय सदस्यता अभियान चलेगा और सूत्रों के माने तो पार्टी ने 20 करोर लोगों को पार्टी का सदस्य बनाने का लक्षे रखा कि दो सितंबर से यह संद्टन पर्वस सरस्यता का शुरू होगा जिसमें नए सिरसे सभी मौजूदा जो सरस्य उनको भी फिर से सरस्य होना होगा तो दो सितंबर को माननिय प्रदान मंत्री नरेंदर बोदी जी को आधनिय अध्यक जी पहला सरस्य से बनाएंगे और उसके बाद पुरे देश में सरस्यता शुरू होगी आगरा में सास पर बहू की पिटाई करने का आरोप है महिला का आरोप है कि उसकी सास अपने उपर भूत का साया होने का ढोंग करती है हफते में तीन दिन सास पर भूत का साया इसी तरह से होता है और तब सास बहू को बुरी तरह से पीटने लगती है सास काई बार बहु को गरम चिम्टे तक से दाग चुकी है जिसके बाद वो परिशान होकर अपने माइखे आ गई उसने अब पती से इसके शिकायत की है तो पती ने भी भूत का साया हूने की बात कहकर पल्ला जाड़ लिया है पिड़ता ने थाना पुलिस से शिकायत की, पुलिस ने मामला परिवार परामश केंदर में ट्रांसफर किया है सब्सक्राइब कर रहा है, है कि पुछ कि ग्राइब हो, काया, सब कह रहा है नाज है और वो इससी पाईसफर काईशिक कर रहा है . सास नाराज हो जाती है तो अपनी नाराजगी को उतारने का उसका एक तरीका है कि वो बाबा आने का अपने उपर वो एक वो करती है कि मुझे कोई बाबा बगेरा आ गया सहाब मेरी सास भूत का साया होने का ढोंग करती है और हफ्ते में तीन दिन मेरी बुरी तरह से पिटाई लगाती है जब ये शिकायत लेकर एक बहू पुलिस के पास पहुँची तो पुलिस भी माथा पकड़ने पर मजबूर हो गई पुलिस ने मामला परिवार परामर्स केंदर में ट्रांसा कर दिया अलगी जब काउंसलर्स ने पती और पतनी दोनों को बुलाया फरुकाबाद में फासी के फंदे पर दो लड़कियों के शव लटके मिले दोनों शव बगीचे में पेड से लटके मिले एक ही दुपटे से दोनों के शव लटके मिले परिजनों ने हत्या का शव लटकाए जाने की आशंका जताई है और दोनों शवों को पोस्ट मॉटम के लिए भेज दिया है वारदात की जानकारी होने पर पोलिस और फोरेंसिक टीम मामले की जांत में जुट गई कोतवाली कायम गंच शेतर के भगोती पुर गाव के घटना है दोनों लड़कियां कल राज जनमाश्टमी पर मंदिर गई थी और देर राद तक नहीं लोटने पर परिजनों को लगा कि वो बुआ के घर रुख गई होंगी सुबा पेड से लटकते शब देखकर ग्रामिडों ने पुलिस को उसकी सूचना दी गटना की जानकारी मिलने पर स्पी भी मौके पर पहुचे सब्सक्राइब करके और दोनों दुपट्टा इखटे करके और सेंपे लाइस पड़ा हुआ है तो यह उपर थी एक मिल शेक्षी प्रसंदिश्टिया देखकर कैसा लग रहा था कि लड़कियों ने वहां पेड पेड पिचल करके ऐसा किया है परंतु जो भी घटना है इसके बारे में पोश्च मारब के बारे पूरी तरह से पुरी तरह से पुरी लटना कम का पता चल पाएगा गाजेपुर में आरपीएफ के दो जवानों की हत्या के मामले में पुलिस ने चार शराप तसकरों को गिरफटार किया है पकड़े गए बदमाशों में से एकने भागने की कोशिश की और भाग रहे बदमाश ने पिस्टिल छीन कर पुलिस टीम पर फाइरिंग की पुलिस की जवाबी फाइरिंग से बदमाश घायल हो गया गेहमर थाना शेतर के बकौनिया गाउं में ये एंकाउंटर हुआ आपको बता दे 20 अगस को रेलवे ट्रैक पर आरपीएफ जवानों के शव में ले थे बहराइच में आदम खोर भेडिये का आतंक जारी है बीती रात मा के साथ सो रहे पांच साल के बच्चे को एक भेडिया खीच ले गया और घर से करीब 200 मीटर दूर धान के खेत में शक्त विक्षत हालस्त में बच्चे का शव पड़ा हुआ मिला पिछले डेड़ महीने में भेडिया आठ लोगों को अपना शिकार बना चुका है मामला खेरी घाट थाना शेतर के दिवान पुर्वा गाव का है इलाके में एक के बाद एक हो रही मौतों से अब लोग देशत में हैं वन विभाग की टी में भेडियों को जल्द पकड़ने अब लोगों के द्वारा जनकारी मिली कि यहां पर एक बच्ची की लास परी ही है अल्दा हुआ और जितनी भी टी में लगी भी इतनी घस्त में उसल दाईंग दोन कामरा भी आया तो तब तक्रीश नहां पर मौके पर जांच वही जब पता लगा कि एक हमारे दिवान पुर्वा मजरे के सिपाहिलाल का पोटा सजन का लगा है और उसी की एलास है पोस्टमास्टम के नौईडा के सेक्टर 72 में कार पार्किंग को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हो गई दोनों पक्षों में काफी देर तक लाठी डंडे और बैट चले एक पक्ष के लोगों ने तो बैट और दूसरे की कार ही तोड डाली मारपीट का ये विडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है जिसमें कुछ महिलाएं भी मारपीट करती हुई नजर आ रही है जगड़े में दोनों ही पक्षों के कई लोगों को चोटे आई हैं पुलिस ने दोनों पक्षों की शिकायत पर केस दर्च का चार लोगों को गिरफतार कर लिया आगरा के इतमाद दौला शेतर के एस अस्पताल में स्टाफ का मारपीट करते विडियो सामने आया है अस्पताल स्टाफ ने तिमारदारों के साथ मारपीट की है स्टाफ ने वुजर्ग और महिलाओं के साथ मारपीट की है जिसमें दो महिलाएं घायल हो गई पूरी घटना वहां लगे CCTV कैमरे में कैद हो गई, मौके पर पहुंची पुलिस, मामले की जांच मजुटी है A.S. अस्पताल पहले भी विवादों में रहा है और मारपीट के विडियो भी CMO ने जांच शुरू कर दी है राइबरेली में N.T.P.C. में कोईला ले जाने वाली मालगाड़ी के डब्बे आपस में टकरा गए घलत ट्रैक पर आने उसे हादसे की वज़े इसको बताय जा रहा है जबकि मालगाड़ी का एक डब्बा बुरी तरह श्रतिग्रस्त हो गया हादसा N.T.P.C. उचाहर परिसर के अंदर हुआ है आगरा में नाबालिक से ग्यांग्रेप का मामला सामने आया है पड़ोस के ही तीन युवकों पर ग्यांग्रेप का आरोप है एत्माद दौला पोलिस से मुकदमा दर्श कर लिया जाच शुरू कर दी और आरोप है कि 25 अगस्त की रात को नाबालिक घर से जनरल स्टोर पर सामान लेने गई थी तब ही पड़ोस के रहने वाले तीन युवकों उसको बहला फुसला कर अपने साथ आटो में ले गई सुनसान जगा पर ले जाकर पहले युवकों ने खुश शराब पी और किशोरी को जबरन शराब पिलाई उसके बाद ग्यांग्रेप किया फिर किशोरी को लाकर महले में छोड़ दिया घर लोटी किशोरी ने परजनों से आब बीती बताई जिसके बाद परजनों ने थाने में इसकी शिकायत की जहां से पुलिस ने शातिर वाहन चोर गिरों का परदा फाश किया है पुलिस ने तीन शातिर वाहन चोरों को गिरफतार करके उनके पास से चोरी की छे बाइक्स बरामत की गिरो पिछले कई महीने से शहरी इलाकों में बाइक चोरी की वारदात को अंजाम दे रहा था सारजनिक जगों से लेकर घरों के बाहर खड़े दो पहिया वाहनों पर उसके नजर रहती थी और पुलिस दे तीनों शातिरों को जेल भेज दिया है पुलिस पूछताच में और भी कई सुरागात लगे हैं जिनको लेकर जाच की जा रही है बिजनाओर के चांदपूर इलाके में कक्षा छे के छातर की टीचर और मैनेजर ने पिटाई कर दी इसके बाद बच्चे के परजनों ने स्कूल स्टाफ के खलाब थाने में तहरीर दी जिसके मताबिक बच्चा स्कूल के हॉस्टल में रहकर पढ़ाई करता है 23 अगस्त को शाम करीब 3 बजे उसके टीउशन टीचर राहुल सिंग ने उसे डंडे से पीटा और टीचर ने मानेजर से शिकायत की तो उसने भी पीचा परजनों के मताबिक इसमें बच्चे को गंभीर चोट आई उन्होंने कल हॉस्टल से बच्चे को लाने में देने में स्कूल प्रबंधन पर आनाकानी करने का रोप लगाया है परिजनों की तेहरीर पर केस दर्ज कर लिया गया है, बच्चे का मेडिकल कराया गया है और रिपोर्ट के आधार पर आगे की कारवाई होगी लखीमपूर खीरी के ग्रामेड अलाके में बाग की दस्तक से दहशत है एक बाग अचानक खेतों में पहुच गया जिसमें काम कर रहे है किसानों ने भाग कर अपनी जान बचाए बाग का वीडियो वाइरल हो रहा है, खेतों में बाग की मौजूदगी से पूरे इलाके में दहशत का महौल है मामला मौलानी थाने के कुकरा इलाके का है, लोग खेतों पर जाने से डर रहे है सोनभधर में बिजपुर इलाके में अजीर नदी उफान पर है जिले में लगातार हो रही मुसलाधार बारिश से लोग बेहाल है कई लाकों में नदी और नाले उफान पर है देरात ओबरा डैम का एक फाटक खोलना पड़ा और रात से लगातार पुल के उपर पानी चल रहा है उदर करमा शेतर में पुल बहा जिससे कई गाओं का संपर तूटा जरहा में अम्बुलेंस दो पहिया चार पहिया स्कूल के छातर छातराएं फ़स गए केंदर सरकार की जंधन योजना के एक दशक पूरे हो गए है जंधन योजना के दस साल होने पर नमो आप पर क्विस के जरिये पीएम मोदी के साइन की हुई किताब जीतने का एक मौका है दस सवालों का जवाब देने पर PM मोदी के हस्ताक्षर की किताबें मिल सकती है ये क्विज आज पूरे दिन नमो एप पर लाइव है नमो एप पर जाकर पूछेगा इस सवालों का जवाब देकर PM के साइन वाले किताबें जीत सकते हैं